दोस्तों अगर आपने भी Yono SBI application से कोई भी schedule payment की है और आप आपका मन बदल गया है या फिर आप उस payment को नहीं भेजना चाते हैं तो उस payment को किस प्रकार रोख सकते हैं जो payment जाने वाली है तो इस वीडियो को पूरा last तक देखेंगे तो आप सभी को सारी जानकारी मिल जाएग सबसे पहले आप सभी को करना क्या है Yono SBI application को open करना है open करने के बाद यहाँ पर आप सभी को login ID या password डाल कर या फिर आप सभी को mpin डाल कर login कर लेना है यहाँ पर मैं mpin डाल कर लेता हूं तो यहाँ पर मैंने mpin डाल लिया है उसके बाद यहाँ पर login हो जाएगा फिर उसके bank account पर click करना है bank account पर click करने बाद यहाँ पर जो आप सभी old ждt दिखाई देगी दो sigle transfer list पर click करना है kay click करने के बाद जो payment आपको cancel करना है तो आपको वह यह देखिए जैसे यह payment है इस payment को मैं cancel करना चालता हूं यह देखिए तीन जार उपाइ payment है इस पर OK पर आप सभी को click कर लेना है ओके पर जैसे click करेंगे उसके बाद ये जो है payment जो रहर देके schedule payment ये देखे cancelled होगा इस पर OK पर click करेंगे okay पर जैसे click करेंगे ये payment जो cancel होगा schedule list में फिर से देखेंगे देखें पेमेंट जो है contenido हो चुकी है तो इस प्रकार आप schedule list से payment आसानी से cancel कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो क्रिप्रा करके इस वीडियो को like करें अपने सबी दोस्तों के साथ share करें चैनल को अभी तक subscribe नहीं है तो please subscribe जरूर कर लिए हमारे चैनल को साथ में notification बिलको all notification पे on जरूर कर लिए आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही thanks for watching my video जै हिंद वंदे मात्रम बाई बाई दोस्तों कर दोस्तों